हेमंत जी पश्चिम की दिशा में जा रहे हैं और यदि गुरु जी के नाखून के बराबर, पैरों के नाखून जिसको हम कहते हैं, पैरों के नाखून के बराबर।
जिंदाबाद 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 भैया जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद।
हम यहाँ दुमका विधानसभा क्षेत्र में आए हुए हैं और हमारे बीच अमित महतो जी जो सिल्ली के पूर्व विधायक जी हैं, विधायक थे। आ, तो आइए बात करते हैं सर से। सर, जो 21 किलोमीटर प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में आप जो दौड़ कर रहे हैं, तो संदेश क्या देना चाह रहे हैं?
जी। संदेश कुछ नहीं सर, हम तो यहाँ के माननीय मुख्यमंत्री जी को आग्रह करते हैं, विनती निवेदन करते हैं, थोड़ी सी रोज़ के रोज़ गाली दे लेते हैं कि खतियान के आधार पर स्थान नीति बने, खतियान के आधार पर नियोजन नीति बने, ताकि हमारे यहाँ पर अधिक से अधिक युवा युवतियों को, छात्र छात्राओं को रोजगार मिल सके, उन्हें उसकी पहचान मिल सके, जो कि अब तक इन 22 वर्षों में हमें नहीं मिली है। सर, खतियानी होने का हमें कोई महत्व तो नहीं दिया गया है, जबकि हम खतियानी हैं, रैयतदार हैं, यहाँ के ज़मीन के मालिक हैं, या जल जंगल ज़मीन हमारा है, तो निश्चित रूप में सर हमें झारखंडी कहलाने का मौका मिलना चाहिए, ना कि कोई 10 सालों में आ गया है, 15 सालों में हम सबों के बीच में रह रहा है और आके उसके पैरेलल आप खड़ा कर दें हमें और कह दें कि वो भी खतियानी, वो भी झारखंडी है, हम भी झारखंडी हैं, तो ये सर मुनासिब नहीं है। इसका हम विरोध जता रहे हैं, पैरों को पीड़ा दे रहे हैं, साथ साथ हेमंत जी को ये बताने का काम कर रहे हैं कि हम तकलीफ में हैं, हमें पहचान दो खतियान के नाम पर, हमें रोजगार दो खतियान के नाम पर।
दादा, जैसे कि साठ चालीस नियोजन नीति जो लाया गया, छात्रों द्वारा पूरा विरोध किया जा रहा है, फिर जैसे इसी तरह द्वारा वो लोग फिर से कैलेंडर जारी कर दिया गया, तो इसमें क्या करना
जी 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 बिल्कुल सर गलत है, ये सारी चीज़ें हमें बर्दाश्त नहीं है, हम इसका पुरजोर विरोध करते हैं। ये 60-40 वाली नीति 2016 से पहले यही नीति यहाँ पर चलाई जा रही थी और तब उस समय हेमंत जी और उनकी जो पार्टी है झारखंड मुक्ति मोर्चा पार्टी, यही महागठबंधन वाले लोग हमेशा ही चढ़कर विरोध किया करते थे। आज के समय में वो इसी नीति को अडॉप्ट कर लिए हैं। तो सर ऐसी नीति का हम विरोध करते हैं। और दूसरी बात है कि हम तो यही कहेंगे, जब तक आप गलत नीतियाँ लाते रहेंगे हम सबों के बीच में, निश्चित तौर पर एक भी नियुक्ति नहीं होनी चाहिए। पहले बेहतर नीति बने, उसके बाद नियुक्ति प्रक्रिया तेज की जाए।
चाहते? जैसे कि शिबू सोरेन माननीय मुख्यमंत्री के पिताजी हैं, आप उसके, आप उसको पूरा मतलब आदरणीय मतलब मानते हैं, तो अभी भी वो जिंदा है, तो आप मतलब 1932 का बात बोले थे मैनिफेस्टो में, तो वो बात अभी वो कुछ बोल काहे नहीं पा रहे हैं?
जी जी बिल्कुल, गुरुजी श्रद्धेय हैं, हम तो उनको एकदम आदर्श मानते हैं, वो हमारे राजनीतिक गुरु हैं, उनको देख के ही हम लोग आगे बढ़े हैं। और गुरुजी की जो तमन्नाएं थी, जो इच्छाएं थी झारखंड के प्रति, जो उनका लगाव था, हम तो यही कहेंगे सर कि ये झारखंड जो बना है ये उनके संघर्ष का परिणाम है। और उनकी जो इच्छाएं थी, महत्वाकांक्षाएं जो थी, हम झारखंडियों के प्रति जो सोच रखते थे, उस सोच में हेमंत सोरेन जी कहीं भी एक कदम भी आगे नहीं बढ़ रहे हैं। बल्कि हम तो ये कहेंगे गुरुजी अगर पूरब की दिशा में जाते थे तो आज हेमंत जी पश्चिम की दिशा में जा रहे हैं। और यदि गुरुजी के नाखून के बराबर, पैरों के नाखून जिसको हम कहते हैं, पैरों के नाखून के बराबर भी यदि हेमंत जी होते तो आज हमारा झारखंड समृद्धि के मार्ग पर आगे बढ़ता, विकाई, विकास को चूमने का काम करता, अपनी बुलंदी को चूमता, ना कि आज गर्त की दिशा में आज बढ़ने पर विवश कर देता है। हेमंत जी जो है आज आपने कहा सर गुरुजी के रहते हुए, गुरुजी आज पूरी तरीके से अस्वस्थ हैं और इसी का नाजायज फ़ायदा यहाँ के माननीय मुख्यमंत्री जो कि उनके सुपुत्र हैं वो उठाने का काम कर रहे हैं। गुरुजी अगर स्वस्थ होते तो निश्चित तौर पर ऐसी नौबत नहीं आती, हम सबों को ये दिन देखना नहीं पड़ता। गुरुजी हमारे पहले भी आदर्श थे, अब भी आदर्श हैं, आने वाले दिनों में भी हमारे रहेंगे। वो श्रद्धेय हैं और हम उनको हमेशा ही उनका अनुसरण करते हैं।
जैसे कि अभी यहाँ भी युवा है और युवा का पूरा सपोर्ट मिल रहा है, तो आपको कैसे लग रहा है, लेकिन युवा का सपोर्ट मिल रहा है कि नहीं?
जी बिल्कुल, सपोर्ट की बात नहीं है सर, यहाँ पर हर एक युवा अपने अधिकार को लेने के लिए आगे बढ़ रहा है। ये अच्छी प्रवृत्ति है, ये अच्छे आने वाले समय का परिचायक है, आने वाले दिन बेहतर होंगे निश्चित तौर पर। सर युवा जब आगे बढ़ता है अपने अधिकार को लेकर, कहीं ना कहीं जब उसकी हकमारी हो रही है तभी वो आज अपने घर से निकल कर आगे बढ़ रहा है। किताब कलम जो उसे पकड़ कर रखनी चाहिए, आज वो किताब कलम छोड़कर कभी धरना प्रदर्शन करता है, कभी सड़क जाम करता है, कभी साठ चालीस नाय चलतों के नारे लगाता है, तो कभी हेमंत सोरेन मुर्दाबाद के नारे लगाता है, कभी हेमंत सोरेन हाय हाय के नारे लगाता है, कभी हेमंत सोरेन होश में आओ के नारे लगाता है। तो कहीं ना कहीं मुख्यमंत्री की जो कार्यशैली है उसका विरोध करते हुए नजर आते हैं। तो ये विडंबना है सर, ये हमारे युवा पढ़ने लिखने के लिए है, बेहतर भविष्य गढ़ने के लिए है, ना कि धरना प्रदर्शन करने के लिए है। लेकिन आज हेमंत जी की गलत नीतियों का विरोध कर रहे हैं ये युवा।